Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मैं लाली वर्मा बहुत बहुत स्वागत करती हूं आप सभी का Magnet Brains के हिंदी मीडियम चैनल पर, और साथ ही साथ ये आशा भी करती हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्नतापूर्वक अपने कार्य कर रहे होंगे और फुल ऑफ कंसंट्रेशन Video भी देख रहे होंगे, क्योंकि हमने व्याकरण के Topics स्टार्ट कर दिए हैं। जैसे सबसे पहले हमने देखा था रचना के आधार पर वाक्य भेद, फिर हमने देखा वाच्य परिवर्तन, उसके बाद हमने पद परिचय, और अब हम आ चुके हैं रस पर। रस में भरा हुआ है रस, और इसका भाग एक प्रीवियस Video में आप देख चुके हैं। आज इस Video में रस का ही भाग दो लेकर मैं आई हूं, ताकि आप और अच्छे से ध्यानपूर्वक इस Video को देखेंगे, बहुत अच्छे से आपको समझ में आने वाला है, इतना मुझे भरोसा है। तो बने रहिएगा मेरे साथ Magnet Brains पर और इस Video में, क्योंकि आपको पता है Magnet Brains है भारत का नंबर वन एकमात्र प्लेटफॉर्म जो देता है ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन एकदम फ्री, और सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी फ्री प्रोवाइड किए जाते हैं। चलिए चलते हैं Video की तरफ। एक बार पुनः मैं आपका स्वागत करती हूं रस के भाग दो में। और प्रीवियस Video में आप देख चुके हैं रस किसे कहते हैं, रस के भेद कितने होते हैं, रस की उत्पत्ति कहां से हुई, जो शुरुआत है वो क्या है, स्थायी भाव है, हम्म और रसों के अंगों को भी जाना, कितने अंग होते हैं, चार, ठीक है, कौन कौन से, स्थायी भाव, अनुभाव, विभाव और संचारी भाव, इनकी चर्चा भी हम कर चुके हैं। अब रस को किस आधार पर हम पहचान सकते हैं, या फिर कोई भी कविता, जैसे बहुत जो शिक्षाविद रहे हैं या आचार्य रहे हैं, उन्होंने रस को काव्य की आत्मा कहा है। ये तो आपको पता है ना, प्रीवियस Video में आप सुन चुके हैं, देख चुके हैं, समझ चुके हैं कि जो ऋषि मुनि थे या जो आचार्य थे या शिक्षाविद थे, उन्होंने काव्य की आत्मा कहा है। और ये कहा है कि जिस तरह आत्मा के बिना शरीर कुछ नहीं है, निर्जीव है, उसी तरह से रस के बिना काव्य भी कुछ नहीं है। और ये प्रमुख रूप से यहाँ पर आप देख सकते हैं नौ रस की जो छवि आपको दिखाई दे रही है। कौन कौन से रस थे? श्रृंगार रस, हास्य रस, करुण रस, रौद्र रस, वीर रस, वीभत्स रस, अद्भुत रस, भयानक रस और शांत रस। प्रमुख रूप से नौ रसों की चर्चा है। और दसवां आपका माना जाता है वात्सल्य रस, और ग्यारहवां भी है भक्ति रस, ठीक है। इन रसों को हम ये भी समझ चुके हैं कि रस क्या है। रस मनुष्य के अंदर जो भाव रहते हैं, जो इमोशंस रहते हैं, उन्हीं को रस कहा गया है, ठीक है। इस Video में आप उदाहरण के माध्यम से, उदाहरणों की सहायता से बहुत अच्छे से समझ पाएंगे कि ओके, इस आधार पर हम किसी भी कविता से रस को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। और ऐसे कौन-कौन से बिंदु होंगे या कौन-कौन से कुछ हमें हिंट भी देखनी होती ना, कुछ ऐसा लगता है कि काश कुछ कीवर्ड टाइप मिल जाए तो हम रस को आइडेंटिफाई कर सकें, या कुछ भी, जिस भी, चाहे हम व्याकरण का कोई भी बिंदु पढ़ रहे हो। तो यहाँ पर जो रस है उनको उदाहरणों के माध्यम से हम समझेंगे और साथ ही साथ मैं आपसे भी प्रश्न करूंगी कि आप अपने तरीके से भी उदाहरण ढूंढिए, जैसे आपकी पाठ्य पुस्तक है, ठीक है, course A की हम बात कर रहे हैं। काव्य खंड में जाएंगे तो आप हर एक कविता, हर एक काव्य खंड में आपको रस मिलेंगे, अलंकार मिलेंगे। ये सब रसों की जो है कविताओं की विशेषता होती है, ठीक है। चलिए चलते हैं एक बार पुनः रस की तरफ भाग दो में कि इसमें हम क्या देखने वाले हैं। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं कि परिभाषा, ताकि आपको एक बार पुनः स्मरण हो जाए कि रस क्या है, रस की परिभाषा क्या होती है। काव्य के आस्वाद से जो अनिर्वचनीय आनंद प्राप्त होता है, मतलब काव्य के वाचन से या काव्य को पढ़ने से, सुनने से या कोई नाटक को देखने से, फिल्म को देखने से जो आनंद की अनुभूति हमें होती है वही रस है, ठीक है, उसे रस कहते हैं। या काव्य के पठन श्रवण में जो अलौकिक आनंद प्राप्त होता है उसे ही रस कहा जाता है। रस से जिस भाव की अनुभूति होती है वह उसका स्थायी भाव होता है, ठीक है। तो रस से मतलब स्थायी भाव समझ गए ना आप कि जो रस की प्रारंभिक अवस्था है वही उसका स्थायी भाव है। सामान्य भाषा में यदि कहें कि कहानी, उपन्यास, नाटक आदि पढ़ने, सुनने, देखने में जो आनंद की अनुभूति हमें होती है उसे ही रस कहते हैं, या जो सुख, जो सुखद अनुभव हमें प्राप्त होता है उसको ही हम रस कहते हैं, ठीक है। अब देखिए यहां पर लिखा है विलक्षण आनंद और अनिर्वचनीय आनंद क्या है। अब ये आनंद आनंद है क्या? आनंद में भी अंतर होता है क्या? आनंद तो मीन्स हमें लगता है कि आनंद तो खुशी है। अब ऐसा क्या है कि जो विलक्षण है और एक अनिर्वचनीय है, तो उसको ध्यान से सुनिए। विलक्षण जिज्ञासा उत्पन्न करने वाला होता है, मतलब क्यूरियोसिटी जिसको कहते हैं कि ये जानने की इच्छा, किसी को भी जानने की इच्छा, जिज्ञासा। रस किसी काव्य का वह अंग है जो आपके अंदर जिज्ञासा या जानने की इच्छा को उत्पन्न करता है, ठीक है। रस क्या है और कुछ नहीं, मान लीजिए आपने कोई दृश्य देखा, किसी कविता को पढ़ा, कोई नाटक देखा, तो आपके अंदर बहुत सारी जिज्ञासाएं उत्पन्न होंगी कि ये क्या है, ऐसा क्यों कर रहे हैं, इसमें क्या क्या है, कौन से पात्र मुख्य हैं, ये इस, इस तरह से क्यों बातें कर रहे हैं। तो ये जो जिज्ञासा है वही तो है विलक्षण। अ, अ, मतलब विलक्षण मीन्स अनोखी, एकदम कहते हैं ना विलक्षण प्रतिभा के धनी, एकदम हम कहें कि जिसको कहते हैं अंग्रेजी में एक्सेप्शनल, ठीक है। तो यहाँ पर यही है अनिर्वचनीय आनंद, जिसको वाणी से नहीं कहा जा सकता वह अनिर्वचनीय आनंद होता है। रस के प्रयोग के कारण इस आनंद का अनुभव होता है। कई बार हम अपने भाव को शब्दों से बयान नहीं कर पाते हैं, बस महसूस करते हैं, वही अनिर्वचनीय आनंद होता है। ऐसे कई भाव होते हैं, ऐसे कई इमोशंस होते हैं जिनको हम कहकर नहीं बोलते हैं। बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जिनमें हम सिर्फ एक दूसरे को जानकर या एक दूसरे के सिर्फ देखकर अनुभव हो जाता है कि सामने वाले के मन में क्या चल रहा है, जबकि हमने उससे कोई वाणी की सहायता नहीं ली है या वाक्यों की सहायता से हमने एक दूसरे के विचारों को नहीं जाना है, फिर भी हम एक दूसरे को आ, मतलब भाषा या भावों को समझ जाते हैं। तो वही है, देखिए फिर से मैं पढ़ती हूँ तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। अनिर्वचनीय आनंद जिसको वाणी से नहीं कहा जा सकता वह अनिर्वचनीय आनंद होता है। रस के प्रयोग के कारण इस आनंद का अनुभव होता है, क्योंकि रस का प्रयोग है इसलिए इसमें आनंद की अनुभूति है। ठीक है, कई बार हम अपने भाव को शब्दों से बयान नहीं कर पाते हैं, बस महसूस करते हैं, वही अनिर्वचनीय आनंद होता है। समझ में आया? विलक्षण क्या है? विलक्षण आनंद और अनिर्वचनीय आनंद। विलक्षण आनंद मीन्स जिज्ञासा, एकदम कुछ जानने की इच्छा कि हमें ये जानना है, ये कैसा, क्यों, कहां, कब, क्या, ये सारी जब जिज्ञासाएं उत्पन्न होती हैं तो उनको विलक्षण के अंतर्गत रखा जाता है, विलक्षण आनंद के अंतर्गत रखा जाता है। और अनिर्वचनीय, वचन मीन्स बोलना, अनिर्वचनीय मीन्स वचनों की सहायता के बिना एक दूसरे के भावों को जानना ही अनिर्वचनीय आनंद होता है और वह भी रस है। ठीक है, अब देखिए क्या है कि काव्य के अभी जैसे मैंने आपको बताया कि पठन, श्रवण, दर्शन या का जब हर लेता मन, काव्य के पठन श्रवण से दर्शक का जब हर लेता मन, अलौकिक आनंद से जब हो जाए तन्मयमय मन, मन का यह रूप काव्य में रस कहलाए। कितनी अच्छी पंक्ति लिखी है, फिर से सुनिए। काव्य के पठन, पठन मतलब पढ़ना, श्रवण मतलब सुनना, दर्शक मीन्स देखना। काव्य के पठन श्रवण से दर्शक का जब हर लेता मन, दर्शक मीन्स हम देखने वाले, ऑडियंस, ठीक है। काव्य के पठन श्रवण से दर्शक का जब हर लेता मन, अलौकिक आनंद से जब हो जाए तन्मय मन, पूरी तरह से लीन हो जाए हम किसी कविता को पढ़ने में, किसी नाटक को देखने में, किसी बात को सुनने में, पूरी तरह से उसमें हम डूब जाएं, पूरी तरह से उसमें लीन हो जाएं और अपने तन्मयता के साथ मन का यह रूप काव्य में रस कहलाए। बस तो यही है रस। समझ में आया कि रस कुछ नहीं है, जिस भी प्रकार की कोई कविता हो, रचना हो, घटना हो, कहानी हो, नाटक हो, फिल्म हो, जो भी कुछ देखते हैं हम, चाहे वो सुखद हो या दुखद हो, करुणामय हो या भयंकर हो, तो जो भी हमारे अंदर भाव उत्पन्न होंगे उस वक्त वही रस कहलाते हैं, क्योंकि हम उनमें पूरी तरह से डूब जाते हैं, खो जाते हैं, वो भी एक आनंद है। ठीक है, किसी चीज में लीन हो जाना। मान लीजिए हम कोई कहानी पढ़ रहे हैं या उपन्यास, बहुत से स्टूडेंट्स को भी रीडिंग का एक हॉबी रहती है कि रीड करना बहुत अच्छा लगता है, कई नॉवेल्स पढ़ लेते हैं। तो रीडिंग के दौरान हम यहाँ वहाँ का कुछ भी शोर शराबा हमें नहीं सुनाई देता है। क्यों? क्योंकि हम उसमें लीन हो गए। अब इसका मतलब ये तो नहीं कि वहाँ सिर्फ और सिर्फ खुशी खुशी की बात लिखी हो, आनंद मतलब हर्ष ही होता हो। आनंद का अर्थ है किसी भी आ, कविता में, नाटक में, श्रवण में हम लीन हो जाएं और अपने आप को बस उसी में न्यौछावर कर दें, वही आनंद है और वो आनंद ही रस है। अब क्लियर हुआ ना कि रस क्या है? हमारे मन के भाव जो जिस भी तरह की घटना, दुर्घटना, कहानी, नाटक, फिल्म देखने पर जो मन में भाव उत्पन्न हो जाते हैं और हम पूरी तरह से उसमें लीन हो जाते हैं, उन्हें ही रस कहा जाता है और पूरी तरह से हम डूब जाते हैं। अब बात करते हैं कि हमने कितने प्रकार के रसों की बात की है। ठीक है, जैसा कि हम देख चुके हैं कि रस कितने प्रकार के होते हैं। अब सुनिए मेरी ध्यान से बात कि ये जो हैं, ये जो रस हैं यहाँ पर लिखे हैं दस प्रकार के, मुख्य रूप से होते हैं नौ प्रकार के। और भरत मुनि के अनुसार जब आपसे कभी पूछा जाए तो ये भी याद रखिएगा कि भरत मुनि के अनुसार रस आठ प्रकार के होते हैं। फिर धीरे से और अपडेट अपडेटेड हुए तो नौ प्रकार के हो गए। अब यहां लिखा है एक वात्सल्य रस, ठीक है, वात्सल्य रस में आप देखेंगे कि दसवां लिखा है यहां पर, और एक और भी रस है जिसको अभी हम यहां पर ग्यारहवां लिख दे रहे हैं, जो कि है भक्ति रस। ठीक है, सुन लीजिएगा आप ध्यान से ताकि किसी प्रकार का कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। वात्सल्य रस है और एक और भक्ति भी रस है, लेकिन वात्सल्य रस और भक्ति रस को, और भक्ति रस का क्या है स्थायी भाव, जैसे कि वात्सल का तो वत्सल है, भक्ति रस का इष्ट के प्रति प्रेम, इष्ट के प्रति प्रेम, इष्ट मीन्स ईश्वर के प्रति प्रेम, ठीक है, तो ये भक्ति रस होता है। भक्ति रस में, भक्ति रस को श्रृंगार रस का ही भेद मान लिया जाता है। ऐसा कई किताबों में लिखा है कि भक्ति रस श्रृंगार रस का ही उपभेद है, या वात्सल्य रस भी श्रृंगार रस का ही उपभेद है, क्योंकि कहीं ना कहीं ये भी प्रेम का ही, ये भी हमें प्रेम की परिभाषा बताता है। जैसे कि वात्सल्य है, वत्सल, मां का अपने बच्चे के प्रति स्नेह या ममता। भक्ति रस में इष्ट के प्रति या ईश्वर के प्रति अपनी भक्ति या प्रेम, तो वो स्थायी मतलब श्रृंगार रस के अंतर्गत माना जा सकता है। इसलिए मुख्य रूप से रस यदि आपसे पूछा जाए तो आप नौ ही कहेंगे, और तरह तरह से अप वो होते रहते हैं, इनमें अपडेट हो सकता है इनको अलग से दसवां ग्यारहवां नंबर दे दिया जाए, या हो सकता है कि आगे जाके इनको इस तरह से उपभेदों में बांट दिया जाए कि भक्ति रस और वात्सल्य रस, ठीक, क्योंकि आपको बताया ना कि पहले आठ थे, फिर नौ हुए, फिर ये दसवां है, फिर ये भक्ति रस भी है। तो भक्ति अभी मैं बताऊंगी उदाहरण के माध्यम से, आपको सबको समझ में आ जाएगा। फिर देखिए, श्रृंगार रस आ, का स्थायी भाव रति है, आप पढ़ चुके हैं। हास्य रस का हास है, करुण का शोक है, रौद्र का क्रोध है, और कौन सा है विभत्स, जुगुप्सा, घृणा।
भयानक, भय, अद्भुत, विस्मय, वीर, उत्साह, शांत, निर्वेद। कौन सा है? वात्सल्य, वत्सल और भक्ति, इष्ट के प्रति प्रेम। ठीक है, ये हो गए। अब यदि एक सोचा जाए कि कैसे हम आइडेंटिफाई करें कि कौन से रस में क्या है, तो श्रृंगार रस मीन्स प्रेम का, पवित्रता का। चाहे वो राधा और कृष्ण का हम उदाहरण ले लें या सीता और राम का उदाहरण ले लें। जब श्री राम और लक्ष्मण अपने गुरु विश्वामित्र जी के साथ कहाँ गए थे? जनकपुरी, क्योंकि वहां पर माता सीता का स्वयंवर हो रहा था और जिसमें राजा जनक अर्थात माता सीता के पिताजी ने यह अनाउंसमेंट किया था, ये ऐलान किया था, ये प्रतिज्ञा ली थी कि इस धनुष पर, कौन सा धनुष? शिव धनुष, जो कि परशुराम जी को दिया था, ठीक है, कि इस धनुष पर जो प्रत्यंचा चढ़ाएगा उसी के गले में सीता वरमाला डालेंगी। श्री राम को जब माता सीता ने पुष्प चुनते हुए पुष्प वाटिका में देखा तो माता सीता के मन में श्री राम के प्रति प्रेम उत्पन्न हुआ और फिर वो गौरी पूजा के लिए जाती हैं कि अब तो वो क्या कहती हैं, आपने सुना है ना, वो श्री रामचंद्र कृपाल भजमन हरो भव दारुणम नवकंज लोचन कंज मुख कर कंज मुख कंजारुणम। फिर एक और है कि मन जाहि राचयो मिलहि सोवर, सहज सुंदर सावरो, करुणा निधान सुजान शील स्नेह जानत रावरो। यही भांति गौर आशीष सुनिसिए, सहित ही हर्षित अली, तुलसी भवानी पूज पुनि पुनि, मुदित मन मंदिर चली। इसी भावना के साथ माता गौरी की सीता मैया पूजा करती हैं और कहती हैं कि मन जाहि राचो मिलई सोबर, सहज सुंदर सावरो। श्री राम कैसे थे? सांवले कलर के थे और वो देख चुकी थी पुष्प वाटिका में और वो एक दूसरे को निहारते रह गए थे। तो उन्हीं की छवि को लेकर माता सीता मैया गौरी से प्रार्थना करती हैं। ठीक है, तो ये श्रृंगार रस के अंतर्गत आएगा। हास्य रस की हम बात करें, आ, कोई भी चुटकुला है या बहुत सारे ऐसे आपने भी सुने होंगे, कई सीरियल्स आते हैं, कई चुटकुले की बुक्स आती हैं। हास्य रस जिसमें हो, मतलब जिसमें हंसी आ जाए अपने आप ही, हम हंसी, मतलब अब ये अलग है कि किसी को बहुत जल्दी हंसी आ जाती है, किसी को थोड़े आराम से आती है और किसी को बहुत देर में हंसी आती है, ठीक है, ये अलग बात है। लेकिन जहां पर भाव हो हंसी का, वो हास्य रस। करुण, दुख, ठीक है, करुणा की बात करें यदि हम, जहां पर शोक हो, वो सबसे प्रसिद्ध गीत आपने सुना है लता जी द्वारा गाया हुआ, ए मेरे वतन के लोगों जरा आंख में भर लो पानी, तो वो भी करुण रस के अंतर्गत आ सकता है। रौद्र रस, भयंकर, श्री महादेव कालों के काल महाकाल का रौद्र रूप आपने देखा होगा, नटराज जो रूप है उनका, ठीक है, आ, वो आपने सुना होगा शिवाष्टक। जटाटवी गलज्जला प्रवाह पावत स्थले गले भुजंग भुंजिता, भुजंग ऐसा कुछ है वो मुझे याद नहीं आ रहा है, तो वो रौद्र रस में आ जाएगा। वीभत्स मतलब घृणा, घृणा मतलब छी, ये वाला। तो ऐसा है कि सर पर बैठो काग, आंख दो खात निकारत, खींच निकारत, कि कोई भी पशु या पालतू पशु या कुछ भी मवेशी वहां मरा हुआ पड़ा है और गिद्ध और कौए उसके सिर पर बैठकर उसकी आंख खींच खींच कर खा रहे हैं, इस तरह से ये वीभत्स रस में आ जाएगा। भयानक, डरने वाला। तो तू है खप्पर वाली और नहीं उसका संहार किया है, महाकाली की जो आरती है, ठीक है, आ, काली काली महाकाली, ठीक, तो इसमें भयानक उस उनके भयानक रूप को दिखाया गया है, वो आ सकता है। अद्भुत, आश्चर्य, जहां पर आश्चर्य की बात हो तो एकदम आपको पता है ना, आश्चर्य मीन्स एकदम शॉक्ड, शॉक हो जाए हम, शॉक्ड एकदम किसी चीज को, ओ I was shocked to see, ठीक है, इस तरह से। वीर रस तो आपको पता है, सिंहासन हिल उठे राजवंशों ने भ्रुकुटी तानी थी, और भी कई उदाहरण है जो वीरता का परिचय देते हैं। शांत रस, निर्वेद, जहां पर कोई वेदना नहीं, ऐसे भी हैं। तो हम हर एक रस के यहां पर उदाहरण भी देखेंगे। वात्सल्य रस की हम बात करें, आ, मैया यशोदा या श्री कृष्ण का उदाहरण ले सकते हैं, श्री राम के बाल रूप का उदाहरण ले सकते हैं, ठुमक चलत रामचंद्र बाजत पैजनिया, या फिर श्री कृष्ण मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, सांझ पड़े भैया के संगे बल दाऊ दाऊ मोए पठायो, गौवन के संगे मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो। तो ये सब भक्ति रस में मीराबाई का आप ले सकते हैं, पायो जी मैंने राम रतन धन पायो। तो ये जो अभी मैंने जिन उदाहरणों की बात की है वो एकदम अलग है, ठीक है, ताकि आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए कि हाँ ये इनके आधार पर हम देख सकते हैं। अब जैसे वीर रस की मैंने बात की तो जहां कहीं युद्ध से रिलेटेड आ जाए, युद्ध भूमि से रिलेटेड आ जाए, कोई वीरता से संबंधित आ जाए, वहां आप बिल्कुल वीर रस देख सकते हैं। तो आपको अपने आप समझ में आएगा यदि आप रस की परिभाषा सुन चुके हैं, समझ चुके हैं और धैर्यपूर्वक आपने ध्यान दिया है, तो किसी भी काव्य में आपको रस छांटने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी, ठीक है। चलें आगे। अब देखिए बात करते हैं हम श्रृंगार रस की। श्रृंगार मतलब बिल्कुल चेहरे पर मुस्कुराहट, आंखों में चमक, मन प्रफुल्लित, यही तो है श्रृंगार रस, ठीक है। किस तरह से कि सहृदय के हृदय में स्थित रति नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के साथ संयोग होता है तो उसे श्रृंगार रस कहते हैं। आपको पता है ना रस के कितने अंग होते हैं? चार। ऑलरेडी हम पढ़ चुके हैं। सबसे पहला है मान लीजिए स्थायी भाव, फिर है अनुभाव, फिर है विभाव, फिर है संचारी भाव। और ऐसा नहीं है कि एक चला जाता है फिर वो वापस नहीं आता है, तब जाकर कहीं दूसरा आता है, फिर दूसरा आता है तो जब तक वो नहीं जाता तीसरा नहीं आता, ऐसा नहीं है। ये सब एक साथ रहते हैं हर एक रस में। जैसे सहृदय, जो भी हृदय है उसके हृदय में स्थित श्रृंगार रस की हम बात कर रहे हैं। रति और कामदेव का परिचय आपको दे चुकी हूं कि पौराणिक कथाओं के अनुसार हमने ये पढ़ा है, सुना है कि जब सृष्टि की रचना हो रही थी तो सबसे पहले रति और कामदेव को प्रेम के लिए इस सृष्टि पर या इस पूरे उसमें बताया गया कि ये प्रेम को परिभाषित करेंगे, ठीक है। तो सहृदय के हृदय में स्थित रति नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के साथ संयोग होता है तो उसे श्रृंगार रस कहते हैं। जैसे बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सोह करे बोहनी हसे then कहे नटी जाए। याद आया? दोहा है ये बिहारी जी का, कभी आपने सुना हो तो। बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, श्रृंगार रस है। या गोपियों के मन में जो प्रेम है श्री कृष्ण के प्रति, उसका वर्णन किया है। जहां प्रेम की परिभाषा दिखाई दे या जहां प्रेम हम समझ में आए कि हाँ ये प्रेम है, तो वहां हम श्रृंगार रस का उसको उदाहरण जरूर ले सकते हैं। जैसे बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सोह करे भोहनी हसे then कहे नटी जाए। यहाँ पर इसका अर्थ मैं समझा देती हूं कि बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए। गोपियां श्री कृष्ण को अत्यधिक प्रेम करती थी, ये आप भी भली भांति जानते हैं, क्योंकि Course A में भी हमने उद्धव तुम हो अति बड़ भागी पढ़ा है, ठीक है। पहला जो Chapter है क्षितिज का, काव्यखंड का, तो उसमें गोपियां और श्री कृष्ण का जो प्रेम दर्शाया है वो वियोग श्रृंगार रस का है, क्योंकि उसमें बिछड़ना बताया है। श्रृंगार रस के भी दो भेद होते हैं, एक है संयोग और दूसरा है वियोग। जैसे देखिए ये है, एक होता है संयोग, दूसरा होता है वियोग, ठीक है। अब संयोग मीन्स क्या है? संयोग रस और वियोग रस, ओके। संयोग मीन्स मिलना। जब दो प्रेमी, नायक नायिका या प्रेमी प्रेमिका मिलते हैं तो वो संयोग रस है। जब प्रेमी प्रेमिका बिछड़ जाते हैं या दूर रहते हैं और वो आ, दूर रहकर एक दूसरे की यादों में खोए रहते हैं या मिलने की उनके मन में उत्कंठा रहती है, तो उसको वियोग मीन्स बिछड़ना। तो संयोग के, याद रखिएगा कि श्रृंगार रस के दो उपभेद होते हैं, संयोग और वियोग। संयोग मीन्स मिलना, वियोग मीन्स बिछड़ना। जब क्लास 10th का, आप ही की क्लास का जो पहला Chapter है उद्धव तुम हो अति बड़ भागी, उसमें श्री कृष्ण के जाने के बाद जो गोपियों की मनोदशा होती है, ठीक है, वो है वियोग रस, क्योंकि श्री कृष्ण चले जाते हैं और गोपियां बिलखती रहती हैं। और यदि संयोग की बात करें हम, तो जब आ, श्री कृष्ण और गोपियों का मिलन हो, या श्री कृष्ण और राधा का मिलन हो, या नायक का नायिका से मिलन हो, प्रेमी का प्रेमिका से मिलन हो, तो वो संयोग और वियोग आप समझ ही चुके हैं। क्लियर हुआ? तो यहां पर जो श्रृंगार रस का हम उदाहरण देख रहे हैं, बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए भौन कहे, देखिए ये लिखा है, क्या लिखा है? बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सोह करे भोहने से देख नट जाए। श्री कृष्ण से बात करने के लालच में उनको पता था ना कि श्री कृष्ण तो मुरली हमेशा अपने होठों पर रखे रहते हैं। इतनी अधिक जलन थी उन्हें मुरली से, किसको? गोपियों को, कि ये हमेशा उस मुरली को अपने निकट रखे रहते हैं, इनसे कैसे बात की जाए। तो उन्होंने उनकी मुरली ही लुका ली मीन्स छुपा ली। बतरस लालच लाल की, लाल किसको कहा है? श्री कृष्ण को। बतरस मीन्स बातों के लालच में उन्होंने श्री कृष्ण की मुरली ही छुपा ली। बतरस लालच लाल की, लाल मुरली, मुरली धरी लुकाए, लुकाए मीन्स छुपा ली, धर ली मीन्स रख ली, ठीक है। सोह करे भोहनी से देह कहे नटिया। कितनी बार श्री कृष्ण पूछते हैं कि बताओ मेरी मुरली कहाँ है, सब नट जाती हैं, सब मना करती हैं कि नहीं है तुम्हारी मुरली पास, हमारे पास नहीं है। श्री कृष्ण कहते हैं अच्छा नहीं है तो ठीक है। वो जाने लगते हैं तो सब के सब भौएं चढ़ाने लगती हैं और एक दूसरे की तरफ देखकर हंसने लगती हैं। तो श्री कृष्ण को ये संदेह हो जाता है कि इन्हीं के पास मुरली है। तो ये श्रृंगार रस का उदाहरण है, ठीक है। अब जिनकी बात हम अभी कर रहे थे कि श्रृंगार रस के दो प्रकार होते हैं, दो भेद होते हैं। एक है संयोग श्रृंगार, दूसरा है वियोग श्रृंगार। संयोग श्रृंगार जहां पर नायक नायिका के संयोग या मिलन का वर्णन हो वहां संयोग श्रृंगार है। और जो अभी हमने उदाहरण देखा बतरस लालच लाल की, वो संयोग का ही उदाहरण है। वियोग श्रृंगार जहां पर नायक नायिका के वियोग का वर्णन हो, जैसे पहले पार्ट में उद्धव तो मोह अति बड़ भागी, है ना, आ, है ना पंक्ति की उद्धव तुम हो अति बड़ भागी, अपरस रहित स्नेह तगाते नाहिन मन अनुरागी, ठीक है। सुनत जोग लाल लागत है ऐसो जैसो ही करुई ककरी, या फिर हरि है राजनीति पड़े आए, कहती बात मधुर मधुकर के समाचार सब पाए। यहाँ पर वो वियोग रस में तड़प रही हैं। जागत सोबत स्वप्न दिवस निस कान कान जकरी, पहला जो हमारा पाठ है उद्धव कि आ, हमारे हरि हारिल की लकड़ी, जागत सोवत स्वप्न दिवस निस कान कान जकरी, ये वियोग श्रृंगार रस का उदाहरण है। क्योंकि गोपियां वहां पर श्री कृष्ण की याद में उद्धव जी से भला बुरा भी कहती हैं, उनको कई तरह से व्यंग भी कसती हैं और उनको ताने भी देती हैं, उलाहने भी देती हैं, और साथ ही साथ वो ये भी बता देती हैं कि हमारे हरि अर्थात कृष्ण हमारे लिए क्या है, ठीक है। जागत सोबत स्वप्न दिवस निस कान कान जकरी, सुनत जोग लागत है ऐसो जैसो ही करुई ककरी। तो ये वियोग श्रृंगार रस का उदाहरण हो जाएगा। क्लियर हुआ? चलते हैं आगे हास्य रस की तरफ। आप इमेज भी देखते जाइए, छवि भी देखते जाइए कि किस तरह से ये एक्सप्रेस किए जाते हैं या किसी भी व्यक्ति को देखकर आप कैसे अनुमान लगा सकते हैं। सहृदय के हृदय में स्थायी हास नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के, अब मेरी बात सुनिए, अंग सभी रसों के हैं, as I told you in ras भाग एक बता दिया था ना कि ये जो चार अंग हैं वो सभी रसों के हैं। जैसे हमारी जो बनावट है सबकी अलग अलग है, लेकिन अंग तो सबके दो हाथ हैं, दो पैर हैं, मुंह है, नाक है, ये सब ठीक है, ये सब है। तो यहां पर हर एक में वही अंग रहेंगे। तो सहृदय मतलब जिसके मन में जो भाव उत्पन्न होता है। स्थायी हास्य नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव से संयोग होता है तो उसे हास्य रस कहते हैं। जैसे मैं महावीर हूं, पापड़ को तोड़ सकता हूं, अवसर आ जाए तो कागज को मोड़ सकता हूं। वाह क्या बात है, महा, क्या इसको हम वीर रस में रखेंगे क्योंकि हम महावीर लिखा है? बताइए, ऐसा मत करिएगा कि तुरंत किसी शब्द को देखा और आपने टिक कर दिया कि अरे इसमें तो महावीर लिखा है तो ये वीर रस होगा। नो नो नो, उसके अर्थ को समझना है हमें। मैं महावीर हूं, पापड़ को तोड़ सकता हूं, अवसर आ जाए तो कागज को भी मरोड़ सकता हूं। ये तो हास्य रस ही हुआ ना, इसमें कौन सी बड़ी बात हुई। ठीक, तो यहां पर ये हास्य रस का उदाहरण है। अगला चलते हैं, और भी आप तो बहुत क्रिएटिव हैं, आप तो कई तरह के चुटकुले और कई तरह के ऐसे कहावतें जानते होंगे, ठीक, तो वो सब भी हास्य रस में आएगा। करुण रस की हम बात करें, आ, जो भी हम देखेंगे, अब यहां पर देखेंगे दया, करुणा। जिसके मन में दया होगी वो सबके प्रति दया रखेगा, जो भी उनको लगेगा कि हाँ ये दया के पात्र हैं। पर्सन टू पर्सन ऐसा नहीं है कि वो भेद करेंगे, कोई अपना है तो उसके प्रति, कोई दुखी है अपना वाला तो हम उसके प्रति दया दिखा दें, और किसी को हम नहीं जानते हैं तो उसके प्रति हम कुछ भी ना करें। जिसके मन में दया का भाव होता है वो सबके प्रति दया का भाव दर्शाता भी है। ठीक है, करुण रस सहृदय के हृदय में स्थित, ये हर एक पंक्ति ये तो है ही कांस्टेंट रूप से। आ, शोक, ठीक है, शोक नामक, शोक या फिर हम कहें कि जो है शोक नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के साथ संयोग होता है उसे करुण रस कहते हैं। शोक, शोक मतलब क्या है? दुख। यदि हम कह दें कि शोक का अर्थ होता है यहाँ दुख, तो सहृदय के हृदय में स्थित शोक नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के साथ संयोग होता है उसे करुण रस कहते हैं। स्थायी भाव को हमें बिल्कुल यहां पर याद रखना है। रस के नाम के साथ ही स्थायी भाव हमें याद होना ही है। जैसे श्रृंगार, रति, हास्य, हास्य रस, हास, करुण, शोक, वीर, उत्साह, ठीक है, भयानक, भय, ऐसे इस तरह से हमें ये याद रखना ही है और वही याद रखना है जो लिखे हुए हैं। तो सहृदय के हृदय में स्थित शोक नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के साथ संयोग होता है उसे करुण रस कहते हैं। जैसे सब बंधुन को सोच तजी, तजी गुरुकुल को नेह, हाँ सुशील सूत किमि कियो अनंत लोक में गेह। मतलब जब यदि बात की जाए कि सब बंधुन को सोच तजी, तजी गुरुकुल को ने, हाँ सुशील सूत किमि कियो अनंत लोक में गेह, या फिर हम बात थोड़ी सी और करें, जब श्री राम आ, को माता कैकई ने जो वरदान मांगे थे राजा दशरथ से, और उन्हीं का स्मरण उन्होंने कराया कि मुझे तो मेरे भरत को, एक पंक्ति आती है मुझे याद करती हूँ, हाँ, माता को, माता कैकई ने राजा दशरथ से मांगे दो वरदान सिया रामा, मेरे भरत को राज पाठ दो, राम लखन वनवास सिया रामा। ये जो है पंक्तियां कि जब श्री राम को वनवास मांग लिया और भरत को राजगद्दी दे दी, और जब श्री राम वहां से जाते हैं और दशरथ, महाराज दशरथ की क्या स्थिति होती है, वो क्या हो सकता है, करुण ही, करुणा ही तो है। उनके मन में इस कदर शोक, शोक की मैं बात कर रही हूं अभी, दुख की बात नहीं कर रही हूं, ठीक है। तो उनके मन में दुख हुआ या शोक उत्पन्न हुआ, तो वो करुण रस का उदाहरण भी हो सकता है। यहाँ पर लिखा है ना, सब बंधुओं को सोच तजी, सब बंधुओं को त्याग कर, तज कर, और तजी गुरुकुल को नेह, सारा अपना जो गुरुकुल है उसके प्रेम को भी त्याग कर, हाँ सुशील सूत किमी कियो अनंत लोक में गए, कहाँ गए या किस लोक में चले गए हम सबको छोड़कर, ये भी हो सकता है, ठीक है। और भी आप बताइएगा तो अपने हिसाब से आप देखेंगे भी। चलते हैं वीर रस की ओर। वीर रस, यस, वीरता का रस, ठीक है, जहां पर अपने आप में समझ में आए कि यस, यहाँ उत्साह है, यहाँ आंखों में जोश है, वीर है, ठीक है, वीरता है। सहृदय के हृदय में स्थित वीरता या उत्साह, क्या है इसका है, उत्साह नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के साथ संयोग होता है उसे वीर रस कहते हैं। क्या? सहृदय के हृदय में जब उत्साह नामक स्थायी भाव का किसके साथ होता है, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के साथ संयोग होता है तो उसको वीर रस कहते हैं। द्वार बलि का खोल चल भूडोल कर दें हम, हाँ एक हिमगिरी एक सिर का मोल कर दें। और भी कई सारे ऐसे पंक्तियां हैं जो वीर रस से ओतप्रोत हैं, तो आप और भी बता सकते हैं। रौद्र रस, रौद्र रस आप देखिए कितना खतरनाक तरीके से, आप चित्र भी देख सकते हैं, मतलब क्रोध की चरम सीमा। रौद्र रस मीन्स क्रोध की चरम सीमा, चरम सीमा मतलब एकदम टॉप लेवल पर। सहृदय के स्थित में सहृदय के हृदय में स्थित क्रोध नामक स्थायी भाव का जब क्या होता है, विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के साथ संयोग होता है तो उसे रौद्र रस कहते हैं। रे आपकी ही पाठ्य पुस्तक की है ये पंक्ति, रे नृप बालक काल बस बोलत तो ही न संभार, धनु ही सम त्रिपुरार धनु विदित सकल संसार। राम लक्ष्मण परशुराम संवाद पाठ दो है आपकी पाठ्य पुस्तक क्षितिज का, उसी की ये पंक्तियाँ हैं। रे नृप बालक काल बस बोलत तो ही न संभार, धनु ही सम त्रिपुरारी धनु विदित सकल संसार। कि लगता है तुझे कुछ भी पता नहीं है, तू काल के वशीभूत होकर सब कुछ भूल गया। कहा था ना, जैसे ही लक्ष्मण ने परशुराम जी के समक्ष अपने व्यंग बाण छोड़ने शुरू किए या कटाक्ष हँसी कर दी, याद है आपको सबसे स्टार्टिंग में क्या हुआ था? नाथ शंभु धनु भंज निहारा, हो ही के हुए के दास तुम्हारा, आये काय की कहीं के न मोही, सुनी रिसाए कहें भृगुकुल के ही। रिसाए मीन्स क्रोध में आ गए, है ना, कि आ, सेवक सो जो करे सेवकाई, अरि करी नी करी करी लड़ाई, सुनहु राम जही शिव धनु तोरा, सहस बाहु सम स्वरूप मोरा। तो यहाँ पर परशुराम जी की बातों को सुनकर लक्ष्मण जी कहते हैं कि बहु धनु ही तोरी लड़काई, कभऊ ना सिर से कीन गुसाई, यही धनु पर ममता के ही है तू, सुन रिसाए कहें भृगुकुल के तू। इस पुराने से धनुष के टूट जाने पर आप कितना क्रोध क्यों कर रहे हैं? तब परशुराम जी क्या कहते हैं कि ये धनुष कोई सामान्य नहीं है। रे नृप बालक काल बस बोलत तो ही न समार, धनु ही सम त्रिपुरारी धनु विदित सकल संसार। हे राजपुत्र, हे राजकुमार, तुझे पता नहीं है कि ये मतलब तू काल के वशीभूत होकर यह लगता है तू अपनी ही मृत्यु को स्वयं आमंत्रित कर रहा है, इसलिए तू इस धनुष को साधारण सा धनुष कह रहा है, जबकि ये साधारण धनुष नहीं है, ये तो त्रिपुरारी का है, महाकाल का है, महादेव का धनुष है, जो संपूर्ण विश्व में विख्यात है, संपूर्ण विश्व में जानता है कि ये महादेव का धनुष है। और तू लक्ष्मण से कहते हैं और तू इसे साधारण कहता है, और वो भयंकर रूप से क्रोधित हो जाते हैं। तो ये रौद्र रस का उदाहरण है। ठीक है, अब समझ में आया किस तरह से आप ढूंढ सकते हैं। अब भयानक रस, डर की बात है, डर लगता है, है ना। इमेज को देखिए आप किस तरह से वो ऐसे बिल्कुल ऐसे आ रहा है कि डर लग गया है जैसे। सहृदय के हृदय में स्थित कौन सा भाव? भय। स्थित बेनामा की स्थायी भाव भय। भया, भयानक का क्या था? भय। ठीक है, तो का जब भी अनुभाव स्थित स्थायी भाव कौन सा है? भय। आपको पता है ना, स्थित भय, भय नामक स्थायी भाव। ठीक है, भय नामक स्थायी भाव।
भयानक रस क्या है? सहृदय के हृदय में स्थित भय नामक स्थायी भाव का जब किसके साथ, आ, अनुभाव के साथ, विभाव के साथ और संचारी भाव के साथ संयोग होता है, उसे भयानक रस कहते हैं। जैसे नभते झपटत बाज लखी भूल्यो सकल प्रपंच, कंपित तन व्याकुल नयन लावक हिल्यो न रंज। भयानक हुआ है, भया हुआ है कि नभते झपटत बाज लख भूल्यो सकल प्रपंच, कंपित तन व्याकुल नयन लावक हिल्यो न रंच। मतलब जब बात आती है कि कोई भी ऐसा खतरनाक सा कोई प्राणी देख ले, जानवर देख ले, या कोई भी सर्प, कोई भी जिससे डर लग जाए, किसी को अंधकार से डर लगता है, अंधेरे से डर लगता है, और अंधेरे में यदि कुछ भी आवाज़ की चली जाए और कोई कहे देख के आना क्या है, तो नहीं नहीं हम नहीं जाएंगे, हमें पता है वो घर हमारा है, वो कमरा हमारा है, वहाँ सामान हमारा है, लेकिन फिर भी अंधेरे में हमें जाने से डर लगता है। तो भयानक रस उसी की ओर संकेत करता है। और भयानक रस का स्थायी भाव क्या है? भय। तो जब सहृदय के हृदय में स्थित भय नामक स्थायी भाव का जब किसके साथ होता है? विभाव के साथ, अनुभाव के साथ और संचारी भाव के साथ संयोग होता है, तो वहां पर भयानक रस होता है। क्लियर? अद्भुत, अद्भुत रस क्या है देखते हैं। अद्भुत रस, चलते हैं अद्भुत रस की तरफ। अद्भुत क्या है? एकदम शॉकिंग करने वाला, ओहो, आहा, अरे वाह वाह, ऐसा भी हो सकता क्या, ओह, इस तरह से। ठीक है, तो अद्भुत रस में विस्मय आदि जो वो बोधक शब्द होता है उसका प्रयोग कहीं ना कहीं होता है। ठीक है, अद्भुत सहृदय के हृदय में स्थित आश्चर्य नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के साथ संयोग होता है तो उसे अद्भुत रस कहते हैं। अब अद्भुत रस या आश्चर्य बिल्कुल ऐसा कि how can it possible, yes, जैसे हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग और लंका सिगरी जर गई, गए निशाचर भाग। हैं, ये कैसे हुआ? ठीक है, या फिर आगे नदियां पड़ी अपार, घोड़ा कैसे उतरे पार, राणा ने सोचा इस पार, जब तक चेतक था उस पार। हैं, ये कैसे हुआ? तो जो मतलब एकदम आश्चर्यचकित कर दे कि ये कैसे हुआ, वही अद्भुत रस है। तो क्या होता है, सहृदय के हृदय में आ, स्थित आश्चर्य नामक स्थायी भाव, क्योंकि अद्भुत का स्थायी भाव क्या है? आश्चर्य। तो सहृदय के हृदय में स्थित आश्चर्य नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के साथ योग, संयोग होता है, उसे अद्भुत रस कहते हैं। हनुमान की पूंछ में लगन न पाई आग, हनुमान जी की पूंछ में आग लग ही नहीं पाई और लंका सब जल भी गई और उसमें से निशाचर या राक्षस मर भी गए और भाग भी गए। ठीक है, तो ये अद्भुत होता है। वीभत्स, घृणा। यहां पर देखिए आप, है ना, हाँ, छी, इस तरह से कि उस ओर हम जाना भी नहीं चाहते हैं, ओ, ओ नहीं जाना, ठीक है। तो ये हो जाते हैं विभत्स रस। विभत्स क्या है? विभत्स का स्थायी भाव क्या है? जुगुप्सा। तो सहृदय के हृदय में जुगुप्सा नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के साथ संयोग होता है उसे विभत्स रस कहते हैं। किसे कहते हैं? सहृदय के हृदय में विभत्स का जुगुप्सा है स्थायी भाव, तो जुगुप्सा नामक स्थायी भाव का जब आ, किसके साथ होता है? विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के साथ संयोग होता है, उसे हम विभत्स रस कहते हैं। मारही काटही धरही पछारही सी तोर सी सन न सन मारही, मतलब मारते हैं, खींचते हैं, या फिर अभी मैंने कहा था ना सर पर बैठो काग आंख दो खात निकारत, या फिर युद्ध भूमि या रणभूमि हम देखें कहीं पर कुछ एक्सीडेंट का यदि सीन है तो कहीं किसी की गर्दन पड़ी है, कहीं किसी का आंख इधर टपक गई, कहीं कुछ, तो वो जो ऐसी मन में अजीब सा भाव उत्पन्न होता है उसको विभत्स रस के अंतर्गत रखा जाता है, ठीक है। शांत रस, सहृदय के हृदय में स्थित निर्वेद नामक, अब यहाँ पर कोई भाव नहीं दिखाई देंगे आपको, एकदम शांति शांति शांति, ना मुस्कुराहट होगी, ना क्रोध होगा, ना माथे पर लकीरें होंगी, ना शिकन होगा। एकदम से अपने मन में किसी भी प्रकार की भूत भविष्य या वर्तमान से संबंधित कोई भी विचारों की उथल-पुथल नहीं चल रही होगी। आप यहाँ पर देखिए कितना शांत, शांति भी रहेगी, ऐसा नहीं कि टेंशन दिखेगी। तो शांत रस अर्थात निर्वेद, वेदना रहित। तो सहृदय के हृदय में कौन सा है? यहां देखिए निर्वेद नामक, सहृदय के हृदय में स्थित निर्वेद नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के साथ संयोग होता है सो उसे शांत रस कहते हैं। सहृदय के हृदय में स्थित क्या, कौन सा? निर्वेद नामक स्थायी भाव का जब विभाव, अनुभाव और संचारी भाव के साथ संयोग होता है उसे शांत रस कहते हैं। पानी केरा बुदबुदा असमानुस की जात, देखत ही छिप जाएगा ज्यों तारा प्रभात। मतलब बिल्कुल पानी केरा बुदबुदा असमानुस की जात, देखत ही छिप जाएगा ज्यों तारा प्रभात। और भी कई उदाहरण हैं जिसमें शांत रस का हम ले सकते हैं, ठीक है। चलते हैं एक और वात्सल्य रस।
अरे वाह, ममता, वात्सल्य की बात आती है तो जहां माँ की ममता दिखाई जाए, चाहे मैया यशोदा और श्री कृष्ण की बात की जाए या फिर श्री राम और माता कौशल्या की बात की जाए। यहाँ पर उदाहरण है, देखिए। धूलि भरे अति शोहित श्याम जू तैसी बनी सर सुंदर चोटी, काग के भाग बड़े सजनी हरि हाथ से ले गए माखन रोटी। <laughs> चोटी भी बनी है, मैया यशोदा की गोद में भी है, अपने लल्ला को बहुत अधिक स्नेह भी कर रही हैं माता मैया जो यशोदा मैया है। और ये भी क्या है कि धूरी भरे अति सोहत श्याम, एकदम पूरी तरह से धूल में लिपटे हुए हैं और जैसी बनी सर सुंदर चोटी, चोटी भी बंधी हुई है। काग के भाग बड़े सजनी, वो हाथ में रोटी रखे हुए हैं और कौवा उनके हाथ से रोटी छीन कर ले गया। हरी हाथ से ले गए माखन रोटी, माखन से जो माखन और रोटी उनके हाथ में था तो काग आया, कौवा आया और उनके हाथ से माखन की रोटी छीन कर ले गया और वो बड़े व्याकुल हैं। तो माता यशोदा उनको अपने गले से लगाकर उनको चुप कराती हैं। तो ये वात्सल्य रस है, ठीक है। भक्ति रस भी है। भक्ति रस की यदि हम बात करें तो भक्ति रस में सहृदय के हृदय में स्थित शिष्य के प्रति प्रेम स्थायी नामक, स्थायी भाव नामक जब भाव और विभाव और अनुभाव या संचारी भाव के साथ जब संबंध स्थापित होता है या सहयोग स्थापित होता है तो वहां भक्ति रस हो जाएगा। जैसे पायो जी मैंने राम रतन धन पायो, ठीक है। और भी जो भक्ति से देशभक्ति भी हो सकती है। भक्ति का मतलब ये नहीं कि सिर्फ प्रभु की भक्ति, मातृभक्ति हो सकती है, देशभक्ति हो सकती है, ठीक है, वो सब कुछ इसमें आ जाएगा। क्लियर हुआ? आशा करती हूँ आपने रस भाग दो भी बहुत अच्छे से सुना है, समझा है और रस समझ में आ गए हैं, आ गए हैं ना। इसके बाद भी यदि आपको किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट लगे या ऐसा लगे कि वो क्या कर, काश की, तो आप अपने कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। उन यदि आपके बहुत सारे क्वायरीज रहीं या बहुत सारी ऐसी जिज्ञासाएं हैं तो हम एक और वीडियो उसका आपके लिए ज़रूर रिलीज करेंगे, ठीक है। किसी भी प्रकार के डाउट को अपने मन में रखकर ही मत बैठ जाइएगा। डाउट है, कोई समस्या है तो ज़रूर पूछिएगा, अपने कमेंट बॉक्स में लिखकर कहिएगा ताकि हम तक वो बात पहुंच सके और हम आपकी समस्या का समाधान कर सकें। क्योंकि हमारा एकमात्र उद्देश्य है आप सभी को बेस्ट एजुकेशन प्रोवाइड करना, वो भी एकदम फ्री। तभी तो बन चुका है Magnet Brains फेवरेट चैनल। जी हाँ, आप सभी का फेवरेट फेवरेट चैनल। और आपको ये भी पता है कि भारत का नंबर वन एकमात्र प्लेटफॉर्म है जो ऑनलाइन एजुकेशन एकदम फ्री देता है। ना केवल आपकी कक्षा या विषय से संबंधित वीडियोस ही यहाँ पर फिर फ्री प्रोवाइड किए जाते हैं, बल्कि सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आपको दिए जाते हैं फ्री, एकदम फ्री। जैसे NTSC, olympiad, IIT, JEE, NEET, UPSC, bank insurance, JIIB, CAIB, सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी। बात हम करते हैं कि आपकी क्लास या कक्षा के वीडियोस, सुनिए ध्यान से।
कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन एजुकेशन एकदम फ्री है। दोनों मीडियम, हिंदी मीडियम में भी देख सकते हैं और इंग्लिश मीडियम में भी देख सकते हैं, ठीक है। जिस भी मीडियम में आपको देखना है, जैसे गणित विज्ञान, सामाजिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान, जो भी आपको देखना है हिंदी में आप चूज कर लीजिए। और किस तरह से देखेंगे उस Video पर जाइए, Magnet Brains तो आपको टाइप करना ही है, साथ ही साथ हिंदी मीडियम या इंग्लिश मीडियम वो भी आप पर डिपेंड करेगा। तो जिस भी मीडियम में आपको Video देखना है, जस्ट cbse और Magnet Brains पर जाइए और वहां पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आपको class 10th Hindi Lali Verma click कर दीजिए। क्लिक करते ही आपको सा, आपके सामने आ जाएगा Video. अब एक और मैं बात आपको बता दूं कि आपकी सुविधा का इत, हर एक बात का, आपकी सुविधा के एक एक पक्षों का हमने ध्यान रखा है। और यहीं पर प्लेलिस्ट पर आप जब जाएंगे तो आपको हर एक Video की, सभी विषय के वीडियोस की जानकारी यहाँ पर मिलेगी कि आपको क्या देखना है, क्योंकि यहाँ पर वेल ऑर्गेनाइज तरीके से हमने सभी पॉइंट्स को सेट करके रखा है कि आपको जो भी देखना है आप क्लिक कीजिए, Video आपके सामने आ जाएगा। जैसे आप पाठ्यक्रम देखना चाहते हैं, विषय का संपूर्ण विवरण देखना चाहते हैं, पाठ का सार, एनसीईआरटी सॉल्यूशंस, बहुविकल्पीय प्रश्न, वन शॉट रिवीजन, हिंदी की मैं बात कर रही हूँ, ठीक है। तो जो भी आप जिस भी विषय का Video देखेंगे उसकी प्लेलिस्ट पर जाएंगे, इसी तरह से आपको वहां पर सब कुछ टॉपिक दिखाई देंगे। तो जो भी आपको टॉपिक चूज करना है क्लिक कर दीजिए, Video आपके सामने। जैसे मान लीजिए आपको पाठ्यक्रम देखना है तो पाठ्यक्रम का देख लीजिए, पाठ्यक्रम का Video आपके सामने जाएगा जिसमें आपके दोनों कोर्स की बुक्स का संपूर्ण पाठ्यक्रम शामिल है। Course A क्षितिज और कृतिका, कोर्स बी स्पर्श और संचयन। तो इनमें कितने चैप्टर्स हैं, गद्य खंड में कितने पार्ट शामिल हैं, काव्य खंड में कितने पार्ट शामिल हैं, सब कुछ इस Video में है। तो ध्यानपूर्वक इस Video को देखिएगा, बड़े आराम से आप इस Video को देखेंगे। आराम से मैं इसलिए कह रही हूं क्योंकि जितने आसानी से या हम यूं ही इधर उधर के काम करते देखेंगे तो समझ में नहीं आएगा और स्किप हो जाएगा कुछ भी, ठीक है। तो ध्यानपूर्वक देखिएगा ताकि आपको संपूर्ण जो साल है उसका सिलेबस समझ में आ सके, पाठ्यक्रम, और आप फिर किसी भी तरह का आपके मन में या मस्तिष्क में कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। Video देखने के बाद इतना मैं आपसे जरूर कहूंगी कि आपको पाठ्यक्रम समझ में भी आएगा और Video अच्छा भी लगेगा। और जब पसंद आएगा तो लाइक जरूर कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिए, क्योंकि आपको पता है ना कक्षा छठवीं से बारहवीं तक की एजुकेशन एकदम फ्री दी जाती है, तो आप इसी का लाभ उठाइए। सब्सक्राइब करेंगे तो नोटिफिकेशन प्राप्त होगा ताकि आप जो भी न्यू Video रिलीज हो तुरंत आप उसका लाभ उठा सकें। शेयर करना मत भूलिए, क्योंकि जिस तरह से आप फ्री एजुकेशन, बेस्ट एजुकेशन का लाभ उठा रहे हैं, उसी तरह से आपके और भी फ्रेंड्स हैं, जो भी परिचित हैं, उनमें लिंक शेयर कीजिए ताकि वे भी इस फ्री एजुकेशन का, बेस्ट एजुकेशन का, भारत के नंबर वन एजुकेशन का, ऑनलाइन एजुकेशन का लाभ उठा सकें, ठीक है। मिलते हैं Next Video में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, bye bye, thank you so much.